jharkhand police की तरफ से कांस्टेबल के पद पे जो नई भर्ती है उसको लेकर जो है आप लोग का नोटिफिकेशन यहाँ पे जारी कर दिया गया है और इसका जो आवेदन का डेट है वो भी आप लोग यहाँ पे जारी हो चुका है। अगर आप सिर्फ जो है दसवीं पास हैं तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं और ये जो है बहुत ही अच्छी भर्ती यहाँ पे होती है क्योंकि सिपाही के पद पे जो आप लोग का बहाली है वो आप लोग यहाँ पे शुरू किया जा रहा है। अगर आप सिर्फ जो है दसवीं पास है तो आप जो है इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। क्या आप लोग का आवेदन का प्रक्रिया रहता है, कौन कौन लोग यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं, सारी जानकारी मैं आप लोग यहाँ पे देने वाला हूँ और कब से आप लोग का जो आवेदन है वहाँ पे शुरू होने वाला है वो भी मैं आप लोग यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो वीडियो को आप पूरा जरूर देखिएगा, लेकिन उससे पहले अगर आपने जो है इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे आप लोग को जो है सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा उसको दबाकर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए ताकि और भी जो लोग होंगे उनको यहाँ पे जानकारी मिल सकेगा और हम आपके लिए जो है इसी तरीके की जो अच्छी अच्छी वीडियो है वो हमेशा लाते रहेंगे। चलिए हम आप लोग यहाँ पे बताते हैं कि किस तरीके से ये जो भर्ती है वो आप लोग का निकल के आया हुआ है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, मेरे पास जो है ऑफिशियल नोटिफिकेशन आप लोग का पड़ा हुआ है जो कि आप लोग का झारखंड कर्मचारी चयन आयोग की तरफ से यहाँ पे जारी किया गया है। और यहाँ पे नीचे आइएगा तो आप लोग का जानकारी दिया गया है कि झारखंड आरक्षी प्रतियोगिता परीक्षा 2023 यहाँ पे आप लोग का जो है वो जारी किया जा रहा है। यहाँ पे नीचे आइएगा तो आप लोग का जो है पूरा जानकारी दिया गया है कि किस तरीके से ये भर्ती होने वाला है। यहाँ पे देखिए आप लोग का जानकारी दिया गया है कि दिनांक चार बारह दो हज़ार तेईस द्वारा संसूचित जिला स्तरीय आरक्षी संवर्ग अंतर्गत आरक्षी के रिक्त विरुद्ध नियुक्ति के लिए भारत के नागरिकों से विहित प्रपत्र में झारखंड आरक्षी प्रतियोगिता परीक्षा 2023 के लिए ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। इन दोस्तों यहाँ पे क्या है कि आप कहीं से भी आते हैं तो आप जो इसमें फॉर्म भर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। मान लीजिए आप लोग यहाँ पे बिहार से आते हैं या फिर यूपी से आते हैं, फिर भी आप जो है झारखंड वाले में फॉर्म भर पाइएगा, कुछ भी प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं होने वाला है। यहाँ पे आप नीचे आइएगा तो सबसे पहले यहाँ पे परीक्षा शुल्क बताया गया कि कितना आप लोग का जो परीक्षा शुल्क लगने वाला है। तो परीक्षा शुल्क आप लोग का सौ रुपये यहाँ पे रहने वाला है। उसके बाद नीचे आप लोग का जो परीक्षा शुल्क में छूट दिया गया है तो कुछ आप लोग को यहाँ पे छूट मिलने वाला है, जो झारखंड राज्य के निवासी होंगे उनको यहाँ पे छूट मिलेगा। और यहाँ पे अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लिए आप लोग का जो पचास रुपये यहाँ पे परीक्षा शुल्क हो जाएगा। फिर यहाँ पे नीचे आइएगा तो रिक्तियों का विवरण आप लोग का बताया गया है। अब ये जो भर्ती है दोस्तों ये आप लोग का नियमित रहने वाला है, यानी कि ये परमानेंट बहाली आप लोग यहाँ पे होने वाला है। और अलग अलग जिले में जो है अलग अलग आप लोग का जो रिक्तियां हैं वहाँ पे रखा गया है। जैसे कि देखिए रांची जिला में जो है आप लोग का छिहत्तर भर्ती यहाँ पे होने वाला है। फिर यहाँ पे खूंटी जिला में आप लोग का छियासी भर्ती होने वाला है। सिमडेगा जिला में जो है आप लोग का एक सौ तीन भर्ती होने वाला है। तो इस तरीके से करके जितना भी जिला है हर एक जिले की जो भर्ती की संख्या है वो आप लोग यहाँ पे बताया गया है। तो यहाँ पे आपको जो है सबसे पहले जो भर्ती की संख्या है वो आप लोग को देख लेना है, आपके जिले में कितनी भर्ती है वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। जो भी आप लोग का जिला पड़ता है उस हिसाब से आप यहाँ पे देख पाइएगा। अब नीचे आइएगा तो यहाँ पे देखिए आप लोग का जो है कुछ और जानकारी दिया गया है, मैं थोड़ा सा और नीचे करके आप लोग को दिखाता हूँ कि किस तरीके से आप लोग का जानकारी है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए आप लोग का जानकारी दिया गया है कि कोटिबार रिक्तियों की संख्या अधियाची विभाग के अनुरोध के आलोक में संशोधित की जा सकती है, यानी कि जो आप लोग का संख्या है इसमें आप लोग का बदलाव हो सकता है, यानी कि जो पद है वो आप लोग का कम या फिर ज्यादा हो सकता है, उसमें कोई भी यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। फिर आप लोग नीचे आइएगा तो और भी आप लोग को कुछ जानकारी है, थोड़ा सा आप नीचे कीजिएगा तो सबसे पहले पद का नाम और वर्गीकरण बताया गया है, फिर वेतनमान और यहाँ पे न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता। तो यहाँ पे देखिए आप लोग का जानकारी दिया गया कि पद नाम एवं वर्गीकरण क्या रहने वाला है। तो गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग के अंतर्गत जो है जिला इकाई में आरक्षी संवर्ग के अंतर्गत आरक्षी समूह गो अराजपत्रिता के पद पे आप लोग का जो भर्ती है वो यहाँ पे होने वाला है, यानी कि ये जो बहाली है वो गृह विभाग में आप लोग यहाँ पे होने वाला है, मंडल कारा में आप लोग का भर्ती होने वाला है, आपदा प्रबंधन विभाग में आप लोग का भर्ती होने वाला है और इन सभी में आप लोग यहाँ पे जो कांस्टेबल का पद है वो आप लोग यहाँ पे रहने वाला है। और यहाँ पे जो वेतनमान रहने वाला है दोस्तों वो पे मैट्रिक्स लेवल जो है वो आप लोग का थ्री कहाँ पे रहने वाला है, इक्कीस हजार सात सौ से लेकर जो है उनहत्तर हजार एक सौ रुपये आप लोग का जो सैलरी है वो यहाँ पे रहने वाला है। न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो मान्यता प्राप्त शैक्षणिक संस्थान से अगर आप दसवीं उत्तीर्ण हैं यानी कि मैट्रिक पास हैं तो आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए आप लोगों का जानकारी दिया गया कि अभ्यर्थियों से उपरोक्त पद के विरुद्ध आवेदन प्राप्त होने की अंतिम तिथि तक उक्त तालिका में स्तंभ चार के अंकित न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता धरित करना अनिवार्य होगा, यानी कि जो लास्ट डेट आप लोग का रखा गया है उस डेट तक आप लोग यहाँ पे मैट्रिक पास होने चाहिए, इस बात का आप लोग को यहाँ पे ध्यान रखना है। थोड़ा सा आप नीचे आइएगा तो यहाँ पे जो स्पोर्ट्स कोटा है उसके बारे में कुछ यहाँ पे जानकारी दिया गया है। फिर नीचे आइएगा तो यहाँ पे शारीरिक मापदंड बताया गया है, यानी कितना आप लोग यहाँ पे जो है फिजिकल होना चाहिए वो यहाँ पे बताया गया है। अगर आप अनारक्षित यानी जनरल से आते हैं तो यहाँ पे एक सौ साठ सेंटीमीटर जो है कम से कम आप लोग का ऊंचाई होना चाहिए और सीना जो है कम से कम इक्यासी सेंटीमीटर आप लोग का होना चाहिए। अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति से आते हैं तो एक सौ पचपन आप लोग यहाँ पे जो है कम से कम ऊंचाई होना चाहिए और आप लोग का जो सीना है वो उनासी सेंटीमीटर यहाँ पे होना चाहिए। अत्यंत पिछड़ा वर्ग एवं जो है पिछड़ा वर्ग अनुसूची टू में अगर आप आते हैं तो न्यूनतम जो है एक सौ साठ सेंटीमीटर आप लोग का ऊंचाई होना चाहिए और न्यूनतम आप लोग का जो यहाँ पे सीना होगा वो आप लोग का इक्यासी सेंटीमीटर यहाँ पे होना चाहिए। महिलाओं के लिए जो है आप लोग का न्यूनतम हाइट जो रखा गया है वो एक सौ अड़तालीस सेंटीमीटर आप लोग यहाँ पे रखा गया है। नीचे यहाँ पे देख पाओगे कुछ आप लोग का जानकारी है कि ये सब आपके साथ यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, तो आप यहाँ पे जो इस फॉर्म को भर पाइएगा। जैसे कि यहाँ पे अभ्यर्थियों की जो शारीरिक बनावट में मुड़ा घुटना, घनु पैर, समतल पैर, अस्फीत सिरा, ये सब आप लोग यहाँ पे नहीं होना चाहिए। बहुत सारा चीज़ है, आप इसको पढ़ लीजिएगा। कुछ आप लोग यहाँ पे बीमारी नहीं है, आप लोग फिजिकली फिट हैं तो आप यहाँ पे फॉर्म भर पाइएगा, ये आप लोग यहाँ पे जानकारी दिया गया है। नीचे आइएगा तो यहाँ पे जो है आप लोग का जानकारी दिया गया कि उम्र सीमा जो है कहाँ से आप लोग का गणना किया जाएगा, तो एक आठ दो हज़ार तेईस से आप लोग का जो उम्र सीमा यहाँ पे गणना की जाएगी और अधिकतम जो उम्र सीमा की जो गणना की तिथि है वो एक आठ दो हज़ार उन्नीस तक यहाँ पे रहने वाला है। न्यूनतम जो आप लोग का उम्र होगा वो अठारह वर्ष और अधिकतम जो आप लोग का उम्र सीमा होगा वो पच्चीस वर्ष यहाँ पे जो है जनरल के लिए और अलग अलग कैटेगरी के लिए आप लोग का अलग अलग यहाँ पे रहने वाला है। अब इस बात का आप लोग को ध्यान रखना है कि अगर आप बिहार से फॉर्म भर रहे हैं तो आप लोग किसी भी कास्ट से आते हैं फिर भी आप लोग वहां पे जो है जनरल ही माने जाएंगे, क्योंकि वहां पे जो है कोई भी आरक्षण आप लोग को वहां पे नहीं मिलने वाला है। तो इस बात का आप लोग को वहां पे ध्यान रखना है। नीचे आप लोग का आरक्षण के बारे में जानकारी दिया गया है, फिर उसके बाद नीचे आप लोग का ऑनलाइन आवेदन के बारे में जानकारी दिया गया और भी बहुत सारा आप लोग का जो जानकारी है वहाँ पे दिया गया और यहाँ पे आप लोग का जो इंपॉर्टेंट डेट है वो आप लोग का बताया गया है। यहाँ पे सबसे पहले देखिए रजिस्ट्रेशन करने तथा सूचना दर्ज करने हेतु जो दिनांक है वो पंद्रह एक दो हज़ार चौबीस से आप लोग का जो आवेदन है वहाँ पे शुरू हो जाएगा, यानी कि पंद्रह जनवरी से आप लोग का आवेदन शुरू होने वाला है और चौदह दो यानी कि चौदह फरवरी तक आप लोग का जो आवेदन है वहाँ पे चलने वाला है। परीक्षा शुल्क जो है वो आप यहाँ पे सोलह दो तक यहाँ पे भर सकते हैं और जो यहाँ पे प्रिंट आउट है वो आप यहाँ पे अठारह दो दो हज़ार चौबीस तक यहाँ पे निकाल सकते हैं, ये आप लोग यहाँ पे जानकारी दिया गया है। तो इस तरीके से आप लोग का सारा कुछ यहाँ पे जानकारी दिया गया है। उसके बाद यहाँ पे परीक्षा किस तरीके से होगा वो आप यहाँ पे समझिए। तो सबसे पहले जो यहाँ पे परीक्षा होगा, परीक्षा का स्वरूप एवं पाठ्यक्रम बताया गया है। तो परीक्षा निम्नलिखित तीन चरणों में यहाँ पे ली जाएगी, यानी कि तीन एग्जाम आप लोग का होगा। सबसे पहले शारीरिक दक्षता परीक्षा, यानी कि सबसे पहले आप लोग का फिजिकल लिया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे चिकित्सीय जांच, यानी कि आप लोग का जो यहाँ पे मेडिकल है वो आप लोग का किया जाएगा।
उसके बाद आप लोग का लिखित परीक्षा यानी कि जो आप लोग का रिटन एग्जाम है वो आप लोग यहाँ पे होने वाला है। यानी कि अगर आप लोग का फिजिकल सब कुछ सही है तो आप लोग जो है इस भर्ती में यहाँ पे क्वालिफाई हो जाइएगा, कोई भी प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं है। इसमें आप लोग यहाँ पे जो नौकरी है वो मिल सकता है। तो आप जो है जरूर एक बार ट्राई कीजिए। अगर आप यहाँ पे जो है सिपाही भर्ती में तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए जो है अच्छा मौका रहने वाला है, आप एक बार ट्राई कीजिए। मैंने आप लोग को यहाँ पे पूरा जानकारी दे दिया है। अब बात करते हैं कि इसका जो ऑनलाइन आवेदन है वो आपको कहाँ से करना है या फिर ये जो नोटिफिकेशन है ये आपको कहाँ से डाउनलोड करना है। तो उसके लिए आपको करना क्या है, आपको अपने गूगल में लिखना है YTDC। आप यहाँ पे जो YTDC देख रहे हैं ये आप लोग को अपने गूगल में लिखना है। कुछ इस तरीके से आप लोग का जो वेबसाइट है वहाँ पे ओपन होगा। यहाँ पे जो है आप झारखंड पुलिस लिखकर जो सर्च कर सकते हैं, नहीं तो आप लोग नीचे आइएगा। लेटेस्ट अपडेट, सरकारी योजना, लेटेस्ट जॉब का यहाँ पे ऑप्शन है। लेटेस्ट जॉब या फिर लेटेस्ट अपडेट में आपको चेक करना है। थोड़ा सा नीचे आप चेक कीजिएगा, झारखंड पुलिस कांस्टेबल रिक्रूटमेंट यहाँ पे देखने को मिलेगा। इस पर आपको जो क्लिक करना है। कुछ इस तरीके से आप लोग का जो पोस्ट है वहाँ पे ओपन हो जाएगा। यहाँ पे मैंने आप लोग को पूरा जानकारी दे रखा है, आप सबसे नीचे आइएगा। यहाँ पे आप लोग को इंपॉर्टेंट लिंक्स का एक सेक्शन मिलता है। यहाँ पे देख पाओगे फॉर ऑनलाइन अप्लाई का लिंक है। यहाँ से पंद्रह तारीख के बाद आप यहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई कर पाइएगा। उसके बाद यहाँ पे जो है आप लोग का चेक ऑफिशियल नोटिफिकेशन का ऑप्शन है, क्लिक पे क्लिक करके आप नोटिफिकेशन जो है उसको यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप लोग का जो भर्ती है वहाँ पे आया हुआ है झारखंड पुलिस कांस्टेबल में, मैंने आपको वहाँ पे जानकारी दे दिया है। आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए इस वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही शेयर कीजिए इस वीडियो को ताकि और भी लोगों को जानकारी मिल सके। हम मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।